नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस करेक्रम में जिसका नाम है सिक्रेट साफ जैम सौंग जानि रत्नों का रहसे में संसा मैं रमन एस्टोलोजर दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है सैटर्न शनी के उपर मेरे कुछ एपिसोड पहले आयो है सैटर्न के उपर बहुत ही लोगों ने उन्हें सराहा है अब बात हो रही है सैटर्न जानि शनी सबसे पहले मैं बता दू कलजुब में सबसे प्रभावी प्लेनेट जो है वो सैटर्न है शनी है डने घबराने वाली कोई बात नहीं है आपके करम निर्धारित करते हैं शनी देव करम के उपर आपको फल देते हैं जैसे राहू केतू आपके पिछले जन्मों के करम होते हैं पिछले जन्म कहां थे, कैसे हुए, कौन सी आपने अच्छे करम करे, कौन से बुरे करम करे तो ये दोस्तो सब चीजे आपके करमों के उपर है अब कुछ लोग ये बोलते हैं कि एक और बड़ी अच्छी मैं ऐसे अच्छी ही बोलूँगा धारना है कि जो होना है वो तो होके रहेगा फिर रतन और उपाय क्या करेंगे ये वो लोग जो फेलियर हैं जो जिन्दगी में कुछ नहीं करते ये सिर्फ अपने इनके पास पैस में बोला जाए कि ये वो बंदे हैं जो जिन्दगी में कभी इन्होंने कभी काम भी नहीं करा नहाने में सबसे ज़्यादा आलसी कपड़े पहनने में सबसे ज़्यादा आलसी जाने में कहीं सबसे ज़्यादा आलसी तो ये वो बंदे हैं हम तो डूबे हैं सनम साथ में ति कि ऐसे क्या बोल दें लिकिन मैं फिर से इनको भी बोलूं गा कि जो होना है होके रहेगा प्लैनेट नहीं हुते हैं यह नहीं होता है तो नासा पागल है नासा तो आज अबी मंगल को देख रहा है कि मंगल है हमारे रिशी मुणियों नो तो जोटुश में हजारों करोड़ों साल पहले लिख दिया कि मंगल है वो तो आज शनी को बता रहा है यह शनी है इसके छले हैं तो वहाँ पे तो पहले हो चुका है काम हमारे विशी मुनी वो भी एक साइंटिस्ट थे जब दूसरी भाशा में बोला जाए यह बोलते हैं कुछ नहीं होता है यह सब चीजे होती ही नहीं है तो इनको पूछा जाए कि यह अमेरिका गए है तो बोलेंगे नहीं गए है तो इसका मतलब अमेरिका नहीं है वहाँ पे वाइट हाउस नहीं है वहाँ पे जो परदान मंत पत्री उनके रास्टे पती कुछ भी नहीं क्योंकि यह तो गेई नहीं कभी मांते ही अमेरिका को भी अमेरिका है वर्ल्ट का सबसे ताकरबर देश है तो फिर कैसे दिमाग इनका सही है बानी गलत है भाशा गलत है पता इनको सब एक और कैटा गरी थार्ट यह वो लोग है जो लोगों को तो बोलते हैं नहीं जी हम तो विश्वास नहीं करते लेकिंड़े हमें फोन करकर बड़ा बोलते हैं कि जब आएंगे तो आफिस में कोई होना चाहिए या प्लीलीज हमें टाइम दीजिये, तो फिर वो क्या है? तो व भी तो ये करी रहे हैं, उपाई मान वह. तो दोस्तों, बात होरी है, शनी की बात होरी है, सैटरन की बात होरी है, सबसे प्रभावी प्लैनेट की धाया साड़े साथी महा दशाएं अंतर दशाएं प्रतेंतर दशाएं योगनियों में उलका योगनिया भी एक होती है जिनको अभी तक पता ही नहीं है कुछ एस्टोलोजर्स को तो योगनियों के बारे में अता पता ही नहीं है, होती होंगी जी हमें कहले नहीं देना यह manual astrology है, this is not for यह कोई computer वाली astrology की बात नहीं कर रहे हम तो दोस्तों यह सारी चीजें होती है जब ढहिया होता है, सारे साथी होती है महादशाएं चलती है शनी की अंतरदशाएं, प्रतेंतरदशाएं, सुक्षम और योगनिया तो शनी निर्धारित करते हैं, what is the right for you or not? वो समय होता है जिसमें आपको शनी आप, अगर आपने बुरे करम करे हुए हैं तो शनी आपको उस करमों के निर्धारित होकर आपको फल देते हैं तो जहर सी बुला जाता है कि अगर हमने बुरे करम करे हैं, जा हमने ऐसी चीज़े करी हैं तो शनी के प्रकौप से सरफ कोन बचाएगा? शनी देव तो मैं फिर से बता दूँ लोग अगर शनी देव के मंदिर जा रहे हैं, पूजा, अर्चना, मंत्रो चारण कर रहे हैं, रतन नीलं पहन रहे हैं तो इसलिए पहने हैं कि हम से गलती हो चुकी हैं, हम शमा चारते हैं, हमें आप माफ कर गए हैं वो प्रियर करते हैं शनी देव के सामने तो दोस्तों, यह मैं फिर से बता दूँ कि अगर आप अपनी गलती को रिलाइस कर चुके हैं, आपको पता चल चुका है जाने जाने कहीं आपसे गलती हो चुकी है, तो उसके बचने के लिए उपाए रतन बने हुए हैं तो मैं हमیشह बोलता हूँ कि आप उपाए रतनों का सहरा लीजिए अब बात हो रही है शनी की तो शनी की महाद़िशा बहुत लंबी महा, 19 वर्ष की महाद़िशा है शनी देव ऐसा कभी भी नहीं चाहेंगे कि किसी के साथ भी बुरा हो जाए अब एक महादशा अगर 19 वर्ष की है तो 19 वर्ष आप देखें कि जिन्दगी का एक पड़ाओ एक चर्ण एक हिस्सा तो निकल गया अगर आपको जन्म के समय शनी की महादशा लग चुकी है तो 20 साल 19 साल तो आपके निकल गया अप तो जवानी में आगया आप जवानी में लगी है तो बड़ापे में एंटर कर चुके बड़ापे में लगी है तो फिर उसके बाद तो शनी देव कुछ भी नहीं बचता लेते हैं हड्डियों का धांचा बंदा बन जाता अब देखिएगा जिसका शनी शनी देव अच्छे नहीं होंगे स्थिती अच्छी नहीं होगी डिगरी कली तो वो हड्डियों का धांचा बन जाता है एकदम से उसकी चेहरे की रोनक ही उड़ जाती है कोई फेस पे नूर नहीं होता है, लोग ये बोलते हैं कि पता नहीं इसने अपने आपको जिम में जाके स्लिम क्लिम कर लिया है, लेकिन ऐसा नहीं है, महादशाएं बहुत ही प्रभावी हैं, अंतरदशाएं बहुत ही प्रभावी हैं, मैं कहीं पे भी आपको ड्रा नहीं रहा हूँ, मैं कहीं प पत्थर, उपाए, अर्चना, और पूजा, मंत्र, यह आप जिरूर पढ़िए। तो दोस्तों बहुत ही छोटी सी इंफरमिशन है, लेकिन इसके फाइदे बहुत ही बड़े, बहुत ही अच्छे होंगे। इसके उपर देख पाएंगे, बहुत जल्द। दोस्तों अगर आप मेरे से टेलिफॉनिक ली आपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, भागे रतन, जीवन रतन, साड़े साती, महादिशाएं, इन सब के बारे माँ जानना चाहते हैं, तो जो नीचे से क्रीन पर नंबर डिस्प झाल